नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम जो आपके लिए रेसिपी लेकर आए हैं वो बहुत ही यम्मी, खास और डिलीशियस है। दोस्तों, नूडल्स, मैगी ये तो आपने बहुत बार खाए होंगे, लेकिन आज जो हम आपको रेसिपी बता रहे हैं एक बार इसे बनाकर ज़रूर देखें। आप नूडल्स, समोसे, मैगी सबको भूल जाएंगे। तो चलिए बनाते हैं आज की रेसिपी। दोस्तों, आज की रेसिपी के लिए आपको चाहिए इस तरीके से आलू। आलू मैंने तीन लिए हैं और उबाल के लिए हैं। उबाल कर दोस्तों एकदम से आपने कुकर में से निकाल लेने हैं, क्योंकि ज़्यादा देर आपने पानी में नहीं रखने हैं। तो इस तरीके से आपने आलू लेने हैं और इनको ग्रेट कर लेना है ग्रेटर की सहायता से, या फिर मैशर की सहायता से भी आप इनको मैश कर सकते हैं। अब आपने इसमें डालना है, या तो आप पोटैटो स्टार्च डाल लीजिए या फिर कॉर्न स्टार्च डाल लीजिए। तो मैं ले रही हूँ यहाँ पर कॉर्न स्टार्च। कॉर्न स्टार्च में दोस्तों अभी मैं एक कप ले रही हूँ, बाद में मुझे ज़रूरत पड़ी तो मैं और भी इसमें मिक्स करूंगी। सबके आलू अलग-अलग होते हैं, जैसे कहीं पर कैसे मिलते हैं, कहीं पर कैसे मिलते हैं, तो वो अपने आलू के अकॉर्डिंग ले लें कॉर्न स्टार्च या पोटैटो स्टार्च। और इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल लीजिए, एक एक दो दो चम्मच से पानी डाल लीजिए, क्योंकि इसमें ज़्यादा पानी की तो ज़रूरत नहीं लगेगी। और आलू भी सबके अलग होते हैं, किसी के ज़्यादा मॉइस्चराइजर वाले होते हैं और किसी के कम मॉइस्चराइजर वाले होते हैं। तो इस तरीके से मैंने एक कप और ले लिया है और इसके बाद थोड़ा सा मैं और ले लेती हूँ। ये कुल मिलाकर मेरे तीन कप के करीब मैंने ले लिया है कॉर्न स्टार्च, इसमें डाल लिया है। यहाँ पर मेरे पास पोटैटो स्टार्च नहीं था तो मैंने कॉर्न स्टार्च लिया है। और इसको आलू में अच्छे तरीके से मिक्स करना है, अच्छे से मैश कर लेना है इसको। आपने इसका आटा सा गूंदना है। दोस्तों, जैसे कि आपके यदि हाथ पर चिपक जाए तो आपने इसमें एक चम्मच घी मिलाना है, या फिर थोड़ा सा आप ज़्यादा भी ले सकते हैं यदि आपको ज़्यादा परेशान कर रहा है, ये आटा हाथ पर लग रहा है। तो इस तरीके से आपने ये मसल मसल कर मिक्स कर लेना है। तो इस तरीके से दोस्तों मेरा ये एक डो बनकर तैयार हो गया है। जैसे हम रोटी का डो तैयार करते हैं, बस वैसे ही आपने इसका डो तैयार करना है। आप दो मिनट के लिए इसे रेस्ट के लिए रख दें। दो मिनट के बाद दोस्तों आप देखेंगे आपका बहुत ही स्मूथ सा डो तैयार हो गया है। और इसको हम ऐसे कर लेते हैं, छोटे-छोटे गोले हमने बनाने हैं, जैसे छोटे रसगुल्ले होते हैं उसके साइज के आपने ये बनाने हैं। यहाँ पर दोस्तों एक प्यारा सा ट्विस्ट है। दोस्तों आपने इसका पेड़ा सा बना लेना है आलू और कॉर्न स्टार्च का इस तरीके से। और आपने लेनी है कोई बोतल, कांच की बोतल हो या प्लास्टिक की बोतल हो आपके पास, तो आपने लेनी है एक बोतल और इसके ऊपर इस तरह से कर दें और घुमाकर इसको ऊपर निकाल लें। तो ये शेप आ जाएगी हमारी, मशरूम वाली शेप आ जाएगी। तो इस तरीके से आपने सारे तैयार कर लेने हैं। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही प्यारा सा मेरा डिजाइन बनकर रेडी हो गया है। तो इस तरीके से आपने सारे के सारे जो पेड़े बनाए हैं इसके, तो इस तरीके से दोस्तों आपने सारा आटा कर लेना है। छोटे-छोटे पेड़े बनाएं और उनके ऊपर बोतल से इस तरह से डिजाइन बना लें। ये देखने में बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। तो आपने अगला स्टेप क्या करना है, गैस पर आप पहले पानी चढ़ा दें गर्म होने के लिए। जैसे ही आपका पानी गर्म हो तो आपने ये जो हमने बनाया है अभी मटेरियल, ये सारा डाल लेना है पानी में और इसको बॉयल करना है। ढाई से तीन मिनट आपने इसको बॉयल करना है मीडियम टू हाई फ्लेम पर। दोस्तों जैसे मैंने ये डाले हैं, अभी ये नीचे हैं, थल्ले में लगे हुए हैं। जैसे ही ये उबलेंगे तो इनका साइज़ थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा और ये अपने आप ही ऊपर आने लगेंगे। इस तरीके से जैसे कि आप देख रहे हैं, ऐसे ये ऊपर आ जाएंगे। तो ढाई से तीन मिनट आप इसको उबालें। उबाल कर इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है। अब एक बाउल में दोस्तों आपने पहले ही ठंडा पानी रखना है या आइस डालकर पानी आप रख सकते हैं अलग से। ये दोस्तों मेरे बॉयल हो चुके हैं, आप पलट के भी इनको बॉयल कर ले, दोनों साइडों से आप इनको बॉयल कर ले। अच्छे से बॉयल होने के बाद आपने जो पानी बनाया है, ठंडा फ्रिज का पानी लिया है, उसमें या तो आइस डाल लें और भी ठंडा हो जाएगा। जितना ज़्यादा ठंडा होगा उतना ही हमारे लिए बेस्ट रहेगा। तो आपने छलनी से ये निकालने हैं इस तरीके से और इनको डाल देते हैं बिल्कुल चिल्ड पानी में, ठंडे पानी में आपने इनको डालना है। ये देखिए दोस्तों मैंने ठंडे पानी में डाल दिया है और मैं ठंडे पानी से अब निकाल रही हूँ इनको। बस आपने दो मिनट के लिए ही ठंडे पानी में इनको रखना है। तो अब मैं इनको निकाल लेती हूँ किसी बाउल में, थोड़े बड़े बर्तन में आप इनको निकालें क्योंकि अभी हमने इसको और भी ज़्यादा टेस्टी बनाना है। ये देखिए दोस्तों मेरे निकल चुके हैं। अब आपने इसमें डालना है नमक, थोड़ा सा हल्का सा डालें, हल्का सा ही इसमें नमक अच्छा लगेगा। तो मैं वन फोर्थ छोटा चम्मच ले रही हूँ नमक का, आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल लें। और मैंने ली है यहाँ पर रेड मिर्च पाउडर, ये रही कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक कटी हुई हरी मिर्च, ये रही दोस्तों शुगर पाउडर। थोड़ी सी आपने शुगर पाउडर भी इसमें डालनी है ताकि इसका जो टेस्ट है वो बैलेंस रहे। और मैं इसमें डाल रही हूँ तकरीबन दो चम्मच सोया सॉस के। सोया सॉस से हमारी रेसिपी बहुत ही अच्छी बनेगी, टेस्टी बनेगी, डिलीशियस बनेगी। इस तरीके से आपने सोया सॉस डालना है। और मैं यहाँ ले रही हूँ ओरिगेनो, मैंने डाल दिया है। और थोड़ा सा डाल लेते हैं इस पर धनिया। मैंने यहाँ सूखा हुआ धनिया लिया है, सूखे हुए धनिए की पत्तियाँ तोड़ ली हैं, वो मैंने लिया है। आप हरा धनिया भी ले सकते थे। और अब अगला स्टेप करते हैं। यहाँ पर गैस पर मैंने लिया है दोस्तों एक छोटा सा पैन, उसमें मैं तकरीबन तीन चम्मच के करीब मैं ऑलिव ऑयल ले रही हूँ। आपके यहाँ जो भी ऑयल यूज़ करते हैं आप वो ले लीजिए और गैस पर इसे चढ़ाना है, गरम करना है। ये दोस्तों पक गया है अच्छे से तेल, और पकने के बाद आपने इसी डिश पर डाल देना है और इसको थोड़ा सा चला दें, इसको मिला दें अच्छे से ताकि जो सारा मटेरियल इसमें डाला है वो मिक्स हो जाए अच्छे से। तो लो दोस्तों बन गई मेरी डिश अच्छे से। ये दोस्तों खाने के लिए रेडी है।
इस तरीके से ये नूडल्स, समोसे, मैगी, इन सबसे बेहतर रेसिपी है। तो इस तरीके से दोस्तों आप भी आलू का यूज़ करके अपने घर में स्नैक्स बना सकते हैं। बनाना भी बिल्कुल आसान है, ना कोई झंझट, ना ज़्यादा तलना, ना कुछ। और दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बता दूं, आप इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हो। यदि आपने इस तरह बॉईल करके नहीं खाना है तो आप इन्हें डीप फ्राई कर सकते हैं और सॉस के साथ इनको खा सकते हैं। बाकी की प्रोसेस वही रखना, बस बनाकर इनको आपने डीप फ्राई करना है, इसका और भी ज़्यादा मज़ा आएगा आपको। तो जिस भी तरीके से आप खाना चाहते हैं प्लीज़ बनाइए और खाइए और अपने बच्चों को दीजिए। बहुत ही प्यारी सी डिश है और ज़्यादा झंझट भी नहीं है। बस आपको आलू चाहिए और कॉर्नस्टार्च चाहिए, दो चीज़ों से आपकी ये हेल्दी और इजी रेसिपी बन जाएगी। तो दोस्तों आप भी इस तरह से ये डिश बनाइए और मज़ा लीजिए। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जब भी आप ये डिश बनाएं तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताना कि आपकी डिश ये कैसी बनी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।